नमस्कार, मैं हूं संगीता राय। Purvanchal Express News के इस वेब पोर्टल में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता राम सकल यादव की यह विशेष रिपोर्ट।
Azamgarh जिले के जीयनपुर कोतवाली क्षेत्र के गोरखपुर Azamgarh राज्य मार्ग पर बगहिदाड़ के समीप बीती रात एक अनियंत्रित ट्रेलर ने मजदूरों से भरी मैजिक वाहन को टक्कर मारते हुए पलट गई। इस हादसे में तीन मजदूरों की मौत हो गई, जबकि सात घायलों को हायर सेंटर वाराणसी के लिए रेफर कर दिया गया है। देवरिया जिले के ट्रक चालक विपिन चौहान अपने दो अन्य चालकों के साथ बालू लादकर देवरिया जा रहे थे, जबकि दूसरी तरफ गोरखपुर से एक मैजिक वाहन पर सवार वाराणसी जिले के विभिन्न थाना क्षेत्र के मजदूर सवार होकर वाराणसी जा रहे थे। जीयनपुर कोतवाली के Azamgarh गोरखपुर राज्य मार्ग पर बगहिदाड़ के समीप बालू से लदा ट्रक अनियंत्रित हो गया और सामने से आ रही मैजिक वाहन से टक्कर मारते हुए पलट गया, जिससे मैजिक वाहन के परखच्चे उड़ गए। चीख पुकार सुनकर मौके पर स्थानीय पहुंचे और पुलिस को सूचना दी। पुलिस और स्थानीयों की मदद से घायलों को बाहर निकाला गया। इस दौरान मौके पर तीन व्यक्तियों की मौत हो गई थी। आनन फानन में पुलिस के ने घायलों को जिला चिकित्सालय में भर्ती कराया। सभी घायलों की स्थिति गंभीर होता देख चिकित्सकों ने हाई सेंटर वाराणसी के लिए रेफर कर दिया। मृतकों में विपिन चौहान पुत्र अज्ञात निवासी डुमरी थाना रामपुर जनपद देवरिया, सुखू मिस्त्री पुत्र बोरड़ निवासी कादीपुर थाना रोहनिया जिला व रमेश अज्ञात शामिल है। घायलों में अकरम पुत्र इम्तियाज, धर्मेंद्र पुत्र रामदास निवासीगढ़ डुमरी थाना रामपुर जनपद देवरिया, ब्रिजेश, दिलीप, प्रदीप, तेज बहादुर शामिल हैं। वहीं पुलिस अधीक्षक का कहना है कि देर रात ट्रक और मैजिक की टक्कर कोहरा ज्यादा होने की वजह से हुई, जिसमें तीन लोगों की मौत हो गई। बाकी लोगों को जिला चिकित्सालय में भेजा गया है, लेकिन उनकी गंभीर हालत देखकर वाराणसी के लिए रेफर कर दिया गया है।
देखिए, बीती रात में एक ट्रक और मैजिक के बीच में टक्कर हुई थी। रात कोहरा भी काफ़ी था और संभवतः इसी कारण दोनों में टक्कर हुई। लोडेड ट्रक था जो मोरंग से भरा हुआ था और मैजिक में गोरखपुर से भट्टे के मजदूर जो कि बनारस जा रहे थे वो लोग थे। इसमें तीन लोगों की मृत्यु हुई है, एक ट्रक ड्राइवर की मृत्यु हुई और दो मैजिक में जो सवार थे उनकी मृत्यु हुई है। बाकी लोग सभी को बनारस वाराणसी भेजा गया है और वहाँ ट्रामा सेंटर में भर्ती कराए गए हैं। सभी का समुचित इलाज चल रहा है।
अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए।